वित्मंत्री निर्म्रा सीतारमन ने कल संसर में साल 2023 का आम बजट पेश किया जहां सादी के अमरतकाल के पहले बजट में एक सशक्त और समावेशी अर्थविवस्ता के लिए ब्लूप्रिंट साफ दिखाई दिया बजट में वित्मंत्री ने सब्तरिशी के जरिये साथ प्रात्मिकताई बताई हैं ये भारत एड़ दरेट 100 के विजन को सकार करने के लिए विकास, रूजकार, सिर्चन और आर्थे के सिर्था पर जोर देती है देखिए ये खास रिपॉर्ट वित्मंत्री के डिजिटल बजट में अमरित काल के लिए विजन पेश किया गया है जो की सशक्त एवं समावेशी अर्थ विवस्ता के लिए एक ब्लूपरिंट है वित्मंत्री ने सब्तरिशी के जरिये अपनी सरकार की प्रात्मिकताई साफ कर दी अपना पांचवा लगातार बजट पेश करते हुए वित्मंत्री ने प्राथमिकताई साफ की तो ये भी बता दिया कि भारत एट हंड्रेट के विजन को साकार करने के लिए किन चीजों पर फोकस किया गया है ओर विजन कि तेह ह्थ तो ये लुज थिसे कि प्राथमान सून्छी मेर्ज़ प्राइश अपनाड फिश्य को साफ किवे हाज ये कि एज अजना बादिगे इन पर सिंपनिक्र तो साफ का जिए तो एजना शीवे मेर्र आख साब पिर्या से विज़्य के अमरतकाल का पहला बजट पेश करते हुए वित्तमंत्री ने कहा भारतिय अर्थ विवस्था सही रास्ते पर है जो उजविल भविश्य की ओर बढ़ रही है उन्होंने कहा कि अंतराष्ट्री आर्थिक मंदी के बावजूद आर्थिक विकासदर साथ प्रतिशत रही अंतियोधिय योजना के तहट गरीबों के लिए मुफ्त खाद्यान की आपूर्ति को एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है विथमंत्री ने कहा कि वर्ष्ट 2014 से सरकार के प्रयासों ने सभी नागरिकों की जीवन की बहतर गुणवर्ता और गरेमापोर्ण जीवन सुनश्चित कया है In the 75th year of our independence, the world has recognized the Indian economy as a bright star. Our current year's economic growth is estimated to be at 7 percent. It is notable that this is the highest among all the major economies. This is in spite of the massive slowdown globally caused by COVID-19 and a war. The Indian economy is therefore on the right track and despite a time of challenges, heading towards a bright future. कुल मिलाकर इस बजट में India at 75 से India at 100 तक के अमरित काल के अगले 25 वर्षों में अर्थ विवस्ता को तिशा देने का विजन पेश किया गया है.